राज़त सुप्रीमो सहभिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालुपिशाद यादव के पासपोर्ट से संबंधित मामले में सुनवाई शुक्रवार को सीबियाई की विशेश अदालत में होनी थी लेकिन लोवर कोट के वकील उजवल सहाई के निधन के कारण इस मामले में सुनवाई नहीं हो सकी अब अगली सुनवाई 14 जून को होगी लालुपिशाद यादव की ओर से पासपोर्ट लोटाने और देश के बाहर जाने की अजाज़त मांगी गई थी उन्होंने यह अपील चारा घुटाले की दुमकार ट्रेजरी मामले में की है लालुपिशाद यादव चारा घुटाले मामले में जमानत पर है गौर्टलब है कि दो महीने पहले जब उन्हें राची के रिम्स से एमस दिल्ले शिफ्ट किया गया था तब डॉक्टरों ने उन्हें किड़ी ट्रांस्प्लांट कराने की सलाह दी थी जिसके बाद लालू यादो के सिंगापूर जाने की चर्चा है हलाकि अगली सुनवाई में यह साफ हो पाएगा कि वह देश से बाहर जा सकते हैं या नहीं न्यूज विंग के लिए राची से रफी शमिक रपोर्ट